Welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे MP SET exam 2023 economics का जो पेपर हुआ है उसको आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न लेते हैं आज का हम। सबसे पहला जो प्रश्न आपको पूछा गया है, PURA मॉडल में आर शब्द प्रदर्शित करता है। ठीक है, PURA मॉडल क्या है? Provision of urban amenities in rural areas. इसका मतलब जो आर शब्द है वो किसको बताता है? एक तरह से ग्रामीण को। तो करेक्ट आंसर आपका इसमें कौन सा हो जाना चाहिए? ऑप्शन सेकंड हमारा। अगला देखिए, 1950-51 में सार्वजनिक क्षेत्र का भाग चालू कीमतों पर जीडीपी में मापा गया। ठीक है, जो पब्लिक सेक्टर है उसका जीडीपी में कितना शेयर था 1950-51 में? तो देखिए उस समय सार्वजनिक क्षेत्र का जो भाग था लगभग लगभग 8-9% के आसपास होना चाहिए। तो उस हिसाब से अगर देखें तो आपका जो आंसर है इसमें कौन सा होना चाहिए? सेकंड ऑप्शन होना चाहिए। फिर भी उसके बाद में जो फाइनल आपके Answer key आती है उसमें क्या है उसमें देख लीजिएगा। अगला देखिए है, सेबी की स्थापना का वर्ष क्या है? देखिए सेबी की जो स्थापना है वो हुई थी 12 अप्रैल 1988 को। ठीक है, सर्वप्रथम सेबी की जो स्थापना है वो कब हुई थी? 1988 में। लेकिन उसके पास में उस समय संवैधानिक शक्तियां नहीं थी, उससे संवैधानिक शक्तियां जो है बाद में दी गई थी 1992 में। लेकिन स्थापना का जो वर्ष पूछा हुआ है तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी 1988, 12 अप्रैल 1988 को सेबी को इस सेबी की स्थापना हुई थी। अगला देखिए, भारत के 15वें वित्त आयोग द्वारा जनसांख्यिकी निष्पादन के क्षैतिज अंतरण मापदंड को कितना भार दिया गया है? जनसांख्यिकी निष्पादन की अगर हम बात करें तो इसे कितना भार दिया गया है? तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन हमारा फर्स्ट, 12.5% भार जो है वो जनसांख्यिकी निष्पादन, निष्पादन को दिया गया है। इनकम डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो इससे 45%, एरिया और पॉपुलेशन दोनों को 15-15% दिया गया था। उसके बाद में फॉरेस्ट की अगर हम बात करें तो उसको 10%, टैक्स और जो फिस्कल इफोर्ट होते हैं उनको 2.5% का वेटेज दिया गया था। तो जो डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस है, ठीक है, जनसांख्यिकी निष्पादन है, उसे 12.5% जो है वेटेज दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, उदारीकरण के दौरान 93-94 भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस खाते में रुपये को पूर्ण परिवर्तनशील बनाया गया? ठीक है, किस खाते में रुपये को पूर्ण परिवर्तनशील बनाया गया था? तो करंट अकाउंट में। ठीक है, लेकिन करंट अकाउंट हमारा यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, इसलिए करंट अकाउंट के पार्ट होता है ट्रेड अकाउंट, व्यापार खाता। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा इसमें ऑप्शन सेकंड हमारा। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा दिए गए विकास का मॉडल का उद्देश्य क्या है? ठीक है, नीति आयोग द्वारा दिए गए विकास का जो मॉडल है उसमें आपका सार्वदेशिक विकास भी है, सर्वस्पर्शी विकास भी है, सर्वसमावेशक विकास भी है और सर्वांगीण विकास भी है। तो चारों ऑप्शन इसमें आपके सही है, इसलिए करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है, उदारीकरण के पश्चात वर्ष 1991 से अगर हम देखें तो भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि किस प्रकार की है? तो देखिए 91 से पहले अगर हम बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि क्षेत्र का योगदान ज्यादा था, लेकिन 1991 के बाद में अगर हम देखें तो सेवा क्षेत्र का जो योगदान है वो निरंतर बढ़ता जा रहा है और कृषि क्षेत्र का जो योगदान है वो कम होता जा रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था में वृद्धि है वो किस प्रकार की है, सेवा नेतृत्व वाली हम कह सकते हैं, सी ऑप्शन। अगला देखिए, महारत्न वे कंपनियाँ हैं। ठीक है, महारत्न की अगर हम परिभाषा देखें तो महारत्न में जो कंपनियाँ होती हैं वो राष्ट्रीय शेयर बाजार में सूचीबद्ध होती हैं, सही है हमारा। ठीक है, जिनका जो निवल मूल्य है वो पंद्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक होता है, ये भी सही है। और जिनमें पिछले तीन वर्षों से वार्षिक निवल लाभ जो है वो पांच हजार रुपए करोड़ से अधिक हुआ हो। तो ये सारी विशेषताएँ हमको कहाँ पे देखने को मिलती हैं, महारत्न कंपनियों में। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका कौन सा होगा, ऑप्शन डी। अगला देखते हैं, भारत में शहरी बेरोजगारी निम्न प्रकार की है। बिल्कुल सिंपल सा है। शहरी बेरोजगारी की अगर हम बात करें तो शहरी बेरोजगारी में औद्योगिक बेरोजगारी और पढ़े लिखे लोग जो होते हैं शिक्षित बेरोजगारी, इन दोनों को सम्मिलित किया जाता है। तो शहरी बेरोजगारी में किस प्रकार की है, औद्योगिक और शिक्षित बेरोजगारी है, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट है कि 2021 की जनगणना के आधार पर भारत में निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सर्वाधिक है? तो केंद्र शासित प्रदेश की अगर हम बात करें तो पांडुचेरी जो है वहां पे लिंगानुपात सबसे अधिक है।
अगला है, जब आय खाली स्थान होती है तो गिफिन विरोधाभास होता है। देखिए, हम आय प्रभाव की अगर हम बात करें तो आय प्रभाव जो होता है वो कैसा होता है? हमेशा ऋणात्मक होता है। ठीक है, गिफिन वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखें तो आय प्रभाव किस प्रकार का होगा? नकारात्मक होगा, नेगेटिव होगा। और जो प्रतिस्थापन प्रभाव है वो भी एक तरह से नेगेटिव होता है, लेकिन जो आय प्रभाव होता है वो ज्यादा शक्तिशाली होता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? तीसरा ऑप्शन, कि आय प्रभाव जो है वो नेगेटिव है, नकारात्मक है, और प्रतिस्थापन प्रभाव से अगर अधिक होगा तो इस स्थिति में क्या होगा? गिफिन विरोधाभास होगा। मतलब गिफिन वस्तुओं के संदर्भ में जो मांग वक्र होगा वो कैसा होगा? धनात्मक ढाल का। अगला है, एकाधिकारी फर्म का सीमांत आगम कीमत से कम होता है। ठीक है, एकाधिकार में अगर हम देखें तो ये एम आर कर्व है और ये होता है हमारा ए आर कर्व। तो जो एम आर होता है वो ए आर की तुलना में क्या होता है? कम होता है। क्यों होता है? क्योंकि ए आर वक्र, ए आर वक्र किसको दर्शाता है? मांग वक्र को। और मांग वक्र कैसा होता है? नेगेटिव स्लोप का होता है, ऋणात्मक ढाल का होता है। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? First option. अगला क्वेश्चन है आपका, एक फर्म का कुल आगम टोटल रेवेन्यू हमको दे रखी है और कुल लागत टोटल कॉस्ट फंक्शन भी हमको दे रखा है, जहां Q बराबर क्या है? उत्पादन। तो फर्म का संतुलन उत्पादन ज्ञात कीजिए। तो संतुलन उत्पादन की अगर हम बात करें, संतुलन की स्थिति में क्या होना चाहिए? मार्जिनल रेवेन्यू एमआर और मार्जिनल कॉस्ट क्या होते हैं? दोनों बराबर होते हैं। तो हमारे पास में जो टोटल फंक्शन दे रखा है टीआर और टीसी दे रखा है, टीआर को उन्होंने आर लिखा हुआ है, टीसी के लिए यहाँ पे केवल सी लिखा हुआ है। तो इन दोनों का हम क्या करेंगे, यहाँ पे अवकलन करेंगे, डिफ्रेंशिएशन कर लेंगे। तो टीआर का अगर आप करोगे तो ये क्या हो जाएगा, थर्टी क्यू का अगर अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी, ठीक है। फिर माइनस क्यू स्क्वायर का करोगे तो क्या हो जाएगा, टू क्यू। तो ये हमारे पास में क्या आ गया, एम आर आ गया। फिर हम मार्जिनल कॉस्ट निकालेंगे। मार्जिनल कॉस्ट कैसे निकालेंगे, जो हमको कॉस्ट फंक्शन दे रखा है सी बराबर दे रखा है, तो 20 का तो देखो क्या हो जाएगा जीरो, और फोर क्यू का करोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा फोर। अब इसको अगर हम सोल्व कर लेते हैं तो देखिए ये आपका हो जाएगा थर्टी, चार को हम इधर ले आते हैं minus four equal to two Q. अब थर्टी में से फोर को माइनस करो ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और टू को हम इधर ले आएंगे तो अपॉन में आ जाएगा twenty six upon two equal to क्या हो जाएगा क्यू, और हमारा आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पे थर्टीन। तो करेक्ट आंसर आपका इसमें हो जाएगा तीसरा ऑप्शन।
अगला है, कल्याणकारी अर्थशास्त्र के प्रथम मौलिक प्रमेय की आवश्यकता है। ठीक है, जो वेलफेयर इकोनॉमिक्स है उसमें फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम अगर हम देखें तो उसमें क्या एज्यूम किया गया है कि जो प्रोड्यूसर होते हैं, कंज्यूमर होते हैं, दोनों क्या होते हैं, प्राइस टेकर होते हैं। तो पहला ऑप्शन तो हमारा बिल्कुल सही है, ये आवश्यकता होती है। दूसरा है कि अर्थव्यवस्था उपयोगिता संभावना वक्र के नीचे किसी बिंदु पर संचालित होती है, ये गलत है। ठीक है, जो अर्थव्यवस्था है वो उपयोगिता संभावना वक्र के ऊपर ऑपरेट होगी। ठीक है, जो यूटिलिटी पॉसिबिलिटी कर्व होता है उसके ऊपर होगी। और प्रत्येक वस्तु के लिए एक अक्षम बाजार होता है, इनएफिशिएंट मार्केट होता नहीं, उसमें क्या माना गया है, इफिशिएंट मार्केट होता है, सक्षम मार्केट हम कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी गलत है। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। अगला देखिए, अल्पाधिकार बाजार के पोल स्विजी मॉडल में विंकुचित मांग वक्र का विंकुचित बिंदु क्या दर्शाता है। देखिए विंकुचित मांग वक्र जो किंग्ड डिमांड कर्व होता है वो आपका बनता है इस तरीके से, ऊपर वाला जो भाग है वो होता है लोचदार इलास्टिक और नीचे वाला होता है इनइलास्टिक। और यहाँ पे इस पॉइंट पर अगर हम देखें तो ये जो प्राइस है, ठीक है, वो क्या है, प्राइस स्थिर है, स्टेबल है, प्राइस रिजिडिटी हम कह सकते हैं, कीमत अनम्यता हम कह सकते हैं। और साथ ही साथ जो मात्रा है वो भी क्या होती है, रिजिडिटी होती है, अनम्य होती है। तो कीमत और मात्रा दोनों में क्या होती है, रिजिडिटी होती है, कीमत और मात्रा दोनों में अनम्यता। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, उपयोग की गई कार बाजार में उच्च गुणवत्ता वाली कारों की कम गुणवत्ता वाली कारों के द्वारा चलन से बाहर करने की प्रवृत्ति किसका उदाहरण है? ठीक है, तो देखिए कार बाजार में उच्च गुणवत्ता वाली कारें कम गुणवत्ता वाली कारों को चलन से बाहर करने की प्रवृत्ति, इसको हम कहते हैं एडवर्स सिलेक्शन कहते हैं, प्रतिकूल चयन का उदाहरण है ये। नेक्स्ट है, कैदी की दुविधा एक खेल है जिसमें एक को छोड़कर निम्नलिखित सभी विशेषताएं हैं। देखिए कैदी की दुविधा का जो मॉडल है उसका मैंने पूरा एक वीडियो बना रखा है, आप उसको डिटेल में वहां जाके समझ सकते हैं। यहाँ पे हमें लिखा हुआ है कि कैदी की दुविधा एक खेल है जिसमें एक को छोड़कर सभी विशेषताएं हैं। ठीक है, दोनों खिलाड़ियों की प्रमुख रणनीति होती है, ये भी सही है। दोनों खिलाड़ी बेहतर स्थिति में होंगे यदि दोनों में से किसी एक ने भी अपनी प्रमुख रणनीति नहीं चुनी। रणनीति का प्रत्येक दूसरे खिलाड़ी द्वारा चयन पर निर्भर करता है, ये सारी बातें हैं। ठीक है, लेकिन खिलाड़ी अपनी रणनीतियों पर पहुंचने में सहयोग करते हैं, ये गलत है, एक दूसरे को सहयोग नहीं करते हैं, ये माना गया है कैदी की दुविधा का जो मॉडल है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन।
अगला देखिए, सीमांत उत्पाद और सीमांत आगम उत्पाद के मूल्य। ठीक है, सीमांत उत्पाद और सीमांत आगम उत्पाद के मूल्य मतलब आपका एक तो हो गया ये वीएमपी, ठीक है, और सीमांत आगम उत्पाद और सीमांत उत्पाद ये आपका हो जाएगा एमआरपी। ठीक है, के मूल्य के बीच में अंतर उस समय होता है जबकि जब ये दोनों क्या होंगे, बराबर नहीं होंगे। क्योंकि देखिए वीएमपी आप कैसे निकालोगे, प्राइस को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एमपीपी से, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, वीएमपी आ जाएगा। और एमआरपी हम कैसे निकालेंगे, हम एमआर को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एमपीपी से, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, एमआरपी आ जाएगा। और पी को हम क्या कह सकते हैं, ये जो हमारा पी है इसको हम क्या कह सकते हैं, एआरबी कह सकते हैं। तो देखिए पी जब अलग होगा और एमआर दोनों अलग अलग होंगे तो वीएमपी और एमआरपी की वैल्यू भी अलग अलग आएगी। लेकिन जब एमआर और एआर दोनों बराबर होंगे, जैसा कि पूर्ण प्रतियोगिता में होता है, तो वीएमपी और एमआरपी भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो दोनों के बीच अंतर कब होगा, जब औसत आगम एआर और सीमांत आगम एआर बराबर नहीं होते हैं तो इन दोनों के बीच में अंतर पाया जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन। अब देखिए अगला, निम्नलिखित में से कौन सी बीमा बाजार की समस्या है? ठीक है, बीमा बाजार की समस्या की अगर बात की जाए यहाँ पे तो प्रतिकूल चयन भी होता है, ठीक है, जो बीमा खरीदने से पहले उत्पन्न होता है, मॉरल हैजार्ड भी होता है, नैतिक जोखिम भी होता है, ठीक है, जो बीमा खरीदने के बाद में होता है, असममित जानकारी भी होती है, ठीक है, कि उनको क्रेता विक्रेताओं को पहले बाजार के बारे में उनको जानकारी नहीं होती। तीनों बातें देखने को मिलती हैं। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला है, यदि मांग फलन p बराबर thirty five minus two x minus x square है और मांग x zero बराबर थ्री है और कीमत क्या है p बराबर ट्वेंटी है, तो उपभोक्ता की बचत ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे उपभोक्ता की बचत ज्ञात करनी है, तो प्राइस यहाँ पे हमको कितनी दे रखी है, पहले से ट्वेंटी दे रखी है, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, समाकलन इंटीग्रेशन का यूज करना पड़ेगा, और उसमें हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या हो जाएगा, P into D x minus P zero x zero. ठीक है, इस फॉर्मूले से हम क्या करेंगे, जो उपभोक्ता की बचत है उसको ज्ञात करेंगे। इस फॉर्मूले में अगर आप वैल्यू रखोगे तो ये आपका हो जाएगा thirty five x minus two x माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस हो जाएगा फिर ट्वेंटी इंटू थ्री, मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख देता हूँ आपका सिक्सटी, ठीक है। सिक्सटी कहाँ से आया, ट्वेंटी इंटू थ्री किया, ठीक है। पी इंटू एक्स, प्राइस कितनी है ट्वेंटी, एक्स कितना है थ्री, तो ये आपका सिक्सटी आ गया है। अब यहाँ पे देखिए समाकलन करना पड़ेगा, तो समाकलन करोगे तो कितना हो जाएगा thirty five x minus two x square upon two, फिर आपका हो जाएगा minus x cube upon three, ठीक है, और माइनस आपका हो जाएगा सिक्सटी। अब x की जगह आप क्या करोगे, थ्री लिख देना, ठीक है। तो ये देखो ये थर्टी फाइव और इंटू थ्री कर दोगे तो ये आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे जो भी आता है, ठीक है, थर्टी फाइव इंटू थ्री, फिर इसमें सब माइनस कर देंगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एक्स स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर, नाइन को माइनस कर देना, और फिर यहाँ पे भी ये देखिए थ्री का क्यूब हो जाएगा, three into three into three, और एक थ्री कैंसिल हो जाएगा तो नाइन और माइनस कर देंगे, फिर आपका आ जाएगा यहाँ पे देखिए eighty seven, eighty seven minus sixty, तो एट्टी सेवन में से सिक्सटी माइनस करोगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो करेक्ट आंसर इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा नकद कोष अनुपात सीआरआर अगर कम किया जाएगा, अगर सीआरआर मतलब बैंक अपने पास में कम रखेगा तो उधार ज्यादा दे सकता है, मतलब अर्थव्यवस्था में तरलता में एक तरह से क्या होगी, बढ़ोतरी होगी, जो लिक्विडिटी पोजीशन है वो इकोनॉमी में क्या होगी, बढ़ेगी। सी ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। नेक्स्ट है, भारत में मुद्रा आपूर्ति की गणना आरबीआई द्वारा मौद्रिक तथा तरलता समुच्चय के माध्यम से की जाती है। निम्नलिखित में से कौन से घटक M3 में सम्मिलित हैं? देखिए M3 की अगर हम बात करें तो M3 में आपका फॉर्मूला क्या होता है, M1 प्लस बैंकों के पास में जो समय जमाएं होती हैं, टाइम डिपॉजिट जो होती है उसको हम लेते हैं। और M1 की अगर हम बात करते हैं, M1 में हम क्या लेते हैं, करेंसी प्लस डिमांड डिपॉजिट जो होती है उनको हम लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मांग जमाएं आपका M1 का पार्ट हो जाएगा, बैंक द्वारा निर्गमित जमा प्रमाण पत्र ये भी आपका M1 में आ जाएगा, और जो सावधि जमाएं हैं, ठीक है, ये सावधि जमाएं, तो इनको हम जोड़ लेंगे, मतलब पहला, दूसरा और फोर्थ ऑप्शन आपका M3 के अंतर्गत सम्मिलित होगा, ठीक है। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, थर्ड को नहीं लेना आपका, थर्ड के अलावा बाकी सारे हैं, इसका मतलब ये डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, एलएम वक्र का आकार निम्नलिखित में से किस पर आधारित होता है?
ठीक है, ये आपका एलएम वक्र जो होता है इस तरीके का होता है, उसका आकार किसके ऊपर निर्भर करेगा? एक तो मुद्रा आपूर्ति की मात्रा के ऊपर और दूसरा लिक्विडिटी प्रेफरेंस के ऊपर। ठीक है, जो तरलता पसंदगी वक्र है दोनों के ऊपर निर्भर करेगा। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला देखिए, कीन्स के विनियोग गुणक के तथा बचत की सीमांत प्रवृत्ति एमपीएस का मूल्य क्या होगा जबकि दिया गया उपभोग फलन आपका सी बराबर कितना है? 100 प्लस 0.80 वाई। इसका मतलब क्या हो गया, देखिए 0.80 जो ये आपका क्या है एमपीसी। ठीक है, एमपीसी कितना है 0.8 है। इसका मतलब एमपीएस क्या हो जाएगा, एमपीसी और एमपीएस की टोटल कितनी होती है 1। अगर एमपीसी 0.8 है तो एमपीएस क्या हो जाएगा 1 माइनस जीरो पॉइंट एट, इसको इसका मतलब 0.2 हो जाएगा। तो देख लीजिए 0.2 कहाँ पे दे रखा है, 0.2 आपका दे रखा है। देखिए एमपीएस बाद में लिखा हुआ है, मतलब बाद में केवल एक ही जगह लिखा है, इसका मतलब ये आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वही करेक्ट होना चाहिए। हम यहाँ पे मल्टीप्लायर भी निकाल सकते हैं, गुणक, और गुणक का फॉर्मूला क्या होता है one upon one minus MPC, और एमपीसी कितनी है 0.8 है। ये हो जाएगा आपका वन अपॉन वन में से जीरो पॉइंट एट को माइनस करोगे कितना बचेगा जीरो पॉइंट टू, पॉइंट हटाए तो ऊपर कितना हो जाएगा टेन, टेन अपॉन टू करोगे कितना आ जाएगा फाइव। इसका मतलब गुणक का मूल्य कितना होगा पांच, और जो एमपीएस है वो कितना होगा पॉइंट टू। तो ऑप्शन हमारा फर्स्ट करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अर्थशास्त्री तथा संबंधित मुद्रा की मांग फलन का मिलान हमको करना है। सबसे पहले अगर हम रॉबर्टसन की बात कर रहे हैं तो रॉबर्टसन का जो फॉर्मूला था, ठीक है, वो क्या था एम अपॉन के टी, मतलब ये जो फॉर्मूला है वो किसका है रॉबर्टसन का है। पिगू ने वास्तविक आय को लिया था तो पिगू का जो फॉर्मूला है वो आपका थर्ड ऑप्शन वाला है। कीन्स का जो है वो कौन सा, पी बराबर के plus K one upon N, ये कीन्स का है। और मार्शल का कौन सा है, ये फर्स्ट वाला। तो इस तरीके से आप मिलाना मिलान कर लीजिएगा, जो भी आंसर होगा वो देख लीजिए। अगला है, रोजगार के परंपरागत सिद्धांत में औसत उपभोग प्रवृत्ति एपीसी, ठीक है, एपीसी क्या होती है, हमेशा घटती जाती है, ठीक है, एपीसी क्या होगी, घटती हुई जानी चाहिए, तो एक से कम होती है, ये आपका ऑप्शन सही होना चाहिए, एक से कम। अगला है, वास्तविक जीडीपी तथा मौद्रिक जीडीपी के बराबर रहने की दशा में जीडीपी भाजक का मूल्य क्या होगा। जीडीपी भाजक क्या होता है, ठीक है, मौद्रिक अपॉन वास्तविक इंटू हंड्रेड करते हैं। माना कि मौद्रिक भी अगर हंड्रेड है, वास्तविक भी हंड्रेड है, अगर दोनों बराबर हैं, इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो मूल्य आएगा हमारे पास में कितना आएगा, एक आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि दोनों को हम आपस में डिवाइड करते हैं, उससे हमारे पास में जीडीपी डिफ्लेटर आता है।
तो जब ये दोनों बराबर होंगे, वास्तविक जीडीपी और मौद्रिक जीडीपी, ठीक है, दोनों अगर बराबर हैं, ऐसी स्थिति में इसका भाजक कितना आएगा? वन। अगर ये 90 है तो ये भी 90, 90 अपॉन 90 करो कितना आएगा? वन, बिल्कुल सिंपल सा है। नेक्स्ट है, ड्यूजनबरी के सापेक्ष आय सिद्धांत के अनुसार आय में वृद्धि होने पर उपभोग फलन वक्र ऊपर विवर्तित होता है। ठीक है, यह आय अगर बढ़ेगी तो ये वक्र ऊपर की ओर विवर्तित अगर हो जाता है तो परिणाम स्वरूप उपभोग उपभोग की जो औसत प्रवृत्ति है वो क्या होगी? ठीक है, तो जो औसत उपभोग प्रवृत्ति है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा आय में वृद्धि के साथ में? तो ड्यूजनबरी का मानना था कि जो दीर्घकाल है उसमें एपीसी क्या हो जाएगी? स्थिर हो जाएगी। ठीक है, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी होना चाहिए। इसको फिर भी एक बार देख लीजिएगा। अगला है, मुद्रा की सट्टा मांग शून्य उस दशा में होगी जब बाजार की ब्याज दर होगी। ठीक है, बाजार की ब्याज दर जो है अगर वो क्रांतिक दर से अधिक होती है, जो क्रिटिकल रेट है उससे भी अगर ज्यादा हो जाएगी, ऑप्शन इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? सी। नेक्स्ट है, कीन्स का गुणक सिद्धांत निम्नलिखित में से किसमें लागू नहीं होता है? कीन्स का जो इन्वेस्टमेंट थ्योरी है मल्टीप्लायर, ठीक है, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर है, केवल मल्टीप्लायर हम कहते हैं, वो जो डेवलप कंट्रीज होते हैं, विकसित देशों में लागू होता है, अल्प विकसित देशों में लागू नहीं होता है। कहां पे लागू नहीं होता है? फर्स्ट ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट होगा। अगला है, एक द्विपद बंटन का एन यदि हंड्रेड और सफलता की संभाव्यता जीरो पॉइंट पांच हो तो मानक विचलन क्या होगा? ठीक है, द्विपद बंटन में जो मानक विचलन है स्टैंडर्ड डेविएशन, उसका फॉर्मूला क्या होता है? एन पी क्यू का अंडर रूट। तो यहाँ पे देखिए एन कितना है, एन आपका है हंड्रेड। ठीक है, फिर सफलता की प्रायिकता कितनी है? जीरो पॉइंट पांच हमको दे रखी है। अब जीरो पॉइंट पांच सफलता की प्रायिकता है तो असफलता की जो प्रायिकता है वो भी कितनी होगी? जीरो पॉइंट पांच होगी, क्योंकि दोनों का योग कितना होना चाहिए? वन। अब इसका हम क्या करेंगे? अंडर रूट निकाल लेंगे। तो देखिए पॉइंट फाइव को पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। फिर पॉइंट टू फाइव को अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो कितना आ जाएगा? अंडर रूट ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। और इसका अगर हम अंडर रूट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? फाइव। इसका मतलब जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो कितना होगा? फाइव होगा। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन डी।
अगला देखिए, दो बंटन ए एवं बी के मध्य एवं मानक विचलन दिए होने पर, ठीक है, समांतर माध्यम को दे रखा है और मानक विचलन स्टैंडर्ड डेविएशन भी दे रखा है, दोनों बंटन में कौन सा अधिक संगत है? अब देखिए संगत निकालने के लिए हमको यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन का कंपैरिजन नहीं करना है, ठीक है, हमको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, विचरण गुणांक निकालना पड़ेगा। और विचरण गुणांक हम कैसे निकालेंगे, जो फॉर्मूला हमारा होता है, क्या फॉर्मूला होता है, standard deviation upon mean multiply by hundred, ठीक है, जो प्रमाप विचलन है उसमें समांतर माध्य का भाग देके हम क्या करेंगे, उसको सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए जो ए बंटन उसका अगर आप निकालोगे तो ए का आप कितना आएगा, फिफ्टीन अपॉन फाइव मल्टीप्लाई कर दोगे आप किससे, हंड्रेड से, तो कितना आ जाएगा ये थ्री हंड्रेड। और बी का अगर आप निकालोगे तो बी का देखिए कितना दे रखा है आपको, समांतर माध्य दे रखा है बीस, स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है चार, तो ये हो जाएगा आपका बीस बटा चार इंटू सौ, ये आ जाएगा आपका कितना फाइव हंड्रेड। अब देखिए जो संगत होगा वो कौन सा होगा, जिसमें कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कम होता है। तो देखिए यहाँ पे ए में तो 300 आया है, जो विचलन गुणांक है उसका मान कितना आया 300 आया, जबकि बी में ज्यादा आया, तो इसका मतलब ए में कम आया है इसलिए ए में संगत अधिक होगा। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन हमारा ए। अगला है, यदि beta X Y greater than one है तो बीटा वाई एक्स, देखिए जो रिग्रेशन कोफिशिएंट होते हैं उनमें एक प्रॉपर्टी होती है कि यदि एक जो है, माना कि जैसे आ, कुछ भी मान लीजिए, एक अगर आपका एक से ज्यादा है तो दूसरा क्या होगा, एक से कम आएगा, ठीक है, तभी उनको मल्टीप्लाई करने पर उसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी, वन से कम आएगी, जो हम कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालते हैं। तो देखिए जब एक की वैल्यू एक से ज्यादा है तो दूसरा क्या होगा, एक से कम होगा। करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा फर्स्ट। अगला है, सूचकांक तैयार करने हेतु सर्वोत्तम माध्य कौन सा है? ठीक है, जो इंडेक्स नंबर की अगर हम बात करें तो इंडेक्स नंबर में कौन सा जो मीन है वो सबसे बेस्ट रहेगा, कौन सा एवरेज, तो जो ज्योमेट्रिक मीन होता है वो सबसे अच्छा माना जाता है। जब हम फिशर का सूचकांक निकालते हैं, फिशर का जो इंडेक्स नंबर उसमें हम क्या करते हैं, लेस्पेयर और पाशे के इंडेक्स नंबर को दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, दोनों को गुणा करके उसका हम क्या करते हैं, रूट निकाल लेते हैं। रूट निकालना एक तरह से वहां पे क्या हो गया, ज्योमेट्रिक मीन का यूज हो रहा है। इसका मतलब ज्योमेट्रिक मीन जो होता है वो सबसे बेस्ट होता है। अगला है, यदि अवलोकित एवं अपेक्षित आवृत्तियां एक दूसरे से पूर्णतया मेल खाए तो काई वर्ग का मूल्य क्या होगा?
देखिए काई वर्ग जो टेस्ट होता है, ठीक है, काई वर्ग में हमारा फॉर्मूला क्या होता है, ओ माइनस ई का स्क्वायर अपॉन ई, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है और ऑब्जर्व्ड है, अवलोकित और अपेक्षित, ये दोनों क्या है सेम, ओ और ई दोनों क्या है सेम। माना कि ओ कितना है टेन और ई भी कितना है टेन, तो ten minus ten upon ten करोगे कितना आ जाएगा आपका, जीरो आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी वैल्यू हो, अगर वो अवलोकित और अपेक्षित आवृत्ति अगर सेम है, इसका मतलब क्या हो गया, जो काई वर्ग का मूल्य है वो कितना होगा, जीरो होगा। डी ऑप्शन इसमें आपका सही होना चाहिए। नेक्स्ट है, दो चरों के मध्य प्रतिगमन से प्राप्त अस्पष्टीकृत विचरण यदि 0.36 है तो सहसंबंध गुणांक क्या होगा। अनएक्सप्लेन्ड वेरिएशन हमको दे रखे हैं यहाँ पे कितना, 0.36, इसका मतलब जो स्पष्टीकृत हैं, ठीक है, जो एक्सप्लेन्ड वेरिएशन है वो कितना होगा, 100 माइनस जीरो पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है। तो 100 या आप यहाँ पे 1 ले लीजिए, ठीक है, परसेंटेज में अगर देखोगे तो 100, यहाँ पे पॉइंट में दे रखा है, तो 1 माइनस जीरो पॉइंट थ्री सिक्स करोगे कितना आ जाएगा, 0.64 आ जाएगा। और रूट आपको जो आर निकालना है तो आर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका अंडर रूट निकालना पड़ेगा, ठीक है, 0.64 का, तो कितना आ जाएगा 0.8। करेक्ट आंसर आपका इसमें कौन सा हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन। अगला है, यदि समग्र का आकार 20 हो और प्रतिस्थापन के साथ यादृच्छिक नमूनाकरण S R S W R का प्रयोग कर चार आकार के नमूना सैंपल तैयार किए जाते हैं तो कितने नमूने तैयार हो सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका फॉर्मूला होगा एन की पावर स्मॉल एन, यहाँ पर एन आपका कितना है 20, ठीक है, और सैंपल की साइज क्या दे रखी है 4, ये आपका हो जाएगा 20 की पावर 4, 20 की पावर 4 का मतलब 20 इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, और इसको अगर हम सोल्व करेंगे, ठीक है, तो ये आपका कितना आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, प्रतिगमन मॉडल में प्रसंभाव्य त्रुटि यू को क्यों सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आपका होना चाहिए चरों में गणितीय संबंध होना, जो डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं, आश्रित और जो स्वतंत्र चर होते हैं उनके बीच में गणितीय संबंध होना चाहिए। ऑप्शन आपका सी होगा। नेक्स्ट है, किस स्थिति में टू एस एल एस विधि I L S के समरूप होती है।
ठीक है, आईएलएस और टू एसएलएस जो हैं वो आइडेंटिकल एस्टिमेट कब देंगे? ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर वो हो जाना चाहिए ऑप्शन हमारा ए होना चाहिए। अगला है, यदि y t equal to sixteen point six four plus zero point seven two x है, जिसमें हमारे पास में कुछ चीज दे रखी है, समीकरण को मासिक मासिक माप के आधार पर परिवर्तित करने पर कौन सा समीकरण प्राप्त होगा? ठीक है, ये हमारा टाइम सीरीज दे रखा है, इसको हमको मंथली बेसिस पे चेंज चेंज करना है। ठीक है, ये हमको ईयरली दे रखा है, तो मंथली बेसिस पे चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा ए होता है उसमें हम क्या करते हैं ट्वेल्व का डिवाइड करते हैं, और ये जो हमारा बी होता है उसमें हम क्या करते हैं ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व मतलब वन फोर्टी फोर का डिवाइड करते हैं। तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फोर में अगर हम ट्वेल्व का डिवाइड करें कितना आएगा one point three eight eight eight, या राउंड फिगर हम कह सकते हैं वन पॉइंट थ्री नाइन आएगा। और जो जीरो पॉइंट सेवन टू है उसमें अगर हम वन फोर्टी फोर का डिवाइड करें कितना आएगा पॉइंट जीरो जीरो फाइव आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए लगभग शायद ये दे रखा है, तो इसमें आंसर ऑप्शन बी हो सकता है। ठीक है, लेकिन थोड़ा मिस्टेक यहाँ पे है, फिर भी इन चारों ऑप्शन में अगर आप देखोगे तो आंसर कौन सा होना चाहिए, बी ऑप्शन ही होना चाहिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दो सेट के यूनियन और इंटरसेक्शन के क्रम विनिमय के नियम को दर्शाता है? ठीक है, x यूनियन y और y यूनियन x और x intersection y, y intersection x, ये होना चाहिए मेरे हिसाब से तो। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन इसमें होना चाहिए। अगला देखिए, x के संदर्भ में log x का दूसरा अवकलन। देखिए पहला अवकलन अगर आप करोगे तो कितना आएगा वन अपॉन एक्स, और दूसरा अगर करोगे सेकंड डिग्री का, ठीक है, तो वो आपका आ जाएगा minus one upon x square. ठीक है, तो ये आपका कौन सा ऑप्शन होना चाहिए इसमें, बी ऑप्शन सही होना चाहिए। अगला है, रैखिक प्रोग्रामिंग के रेखाचित्र विधि के हल में यदि समलागत रेखा आधारभूत संभाव्य क्षेत्र के किनारे की रेखा में समाहित हो जाती है तो वह हल, ठीक है, देखिए एक रेखा जो है दूसरे में समा समाहित हो रही है, इसका मतलब क्या हो गया, उसके जो हल होंगे वो कितने होंगे, अनंत हल हो सकते हैं। डी ऑप्शन इसमें आपका मेरे हिसाब से सही होना चाहिए। नेक्स्ट है, रैखिक प्रोग्रामिंग में आधारभूत संभाव्य हल यह बिंदु होता है जो, ठीक है, संभावित क्षेत्र का कोणीय बिंदु हो या नहीं हो, ठीक है, इसको मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा बाद में। अगला है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अंतर समीकरण का उपयोग होता है? अंतर समीकरण का जो प्रयोग है वो डिस्क्रीट सीरीज में होना चाहिए। ठीक है, असतत जो समय विश्लेषण होता है उसमें प्रयोग होता हो, होगा। ठीक है, ऑप्शन आपका ए। अगला है, एक फर्म का कुल लागत फलन आपको दे रखा है T C equal to three hundred plus three Q square तथा वह अपना उत्पादन स्थिर कीमत पी वन ट्वेंटी पर बेचती है। फर्म का लाभ अधिकतमीकरण, ठीक है, अधिकतमीकरण के लिए हमारे पास में क्या होना चाहिए, मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट बराबर होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले टी आर निकालेंगे और टी आर का फॉर्मूला आपका क्या होता है, पी इंटू क्यू। तो देखिए प्राइस कितनी दे रखी है हमको, प्राइस दे रखी है आपको वन ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी क्यू। और इसका अगर आप एम आर निकालोगे तो कितना आ जाएगा, डिफरेंशियल करना पड़ेगा अवकलन, तो कितना आ जाएगा इसका वन ट्वेंटी। ठीक है, तो एम आर कितना आ गया आपके पास में वन ट्वेंटी। अब देखिए टोटल कॉस्ट दे रखी है, इससे हम क्या करते हैं मार्जिनल कॉस्ट निकाल देते हैं। तो मार्जिनल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, थ्री क्यू स्क्वायर, अगर आपका इसका अवकलन करोगे तो हो जाएगा three into two six, six Q. ठीक है, तो देखिए मार्जिनल रेवेन्यू आपके पास में कितनी आई थी वन ट्वेंटी। ठीक है, संतुलन की स्थिति में क्या होगा, मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट क्या होगी बराबर, मतलब 120 इक्वल टू कितना होगा सिक्स क्यू। तो Q equal to कितना हो जाएगा 120 अपॉन सिक्स, और 120 में अगर हम 6 का डिवाइड करेंगे तो हमारे पास में कितना आएगा 20 आ जाएगा। करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा इसमें सेकंड। अगला है, निम्न में से कौन सा फलन रेखीय सजातीय नहीं है? ठीक है, इसका आंसर भी मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा, आ, फिर भी इसमें सी ऑप्शन होना चाहिए। नेक्स्ट है, किसी गुणोत्तर श्रेणी के तीन अंक बताइए जिनका योग 14 और गुणनफल 64 है। बिल्कुल सिंपल सा आप यहाँ पे करके देख सकते हो। टोटल कितनी आनी चाहिए 14। तो देखिए three plus two five nine fourteen आ रहा है, लेकिन मल्टीप्लाई करने पर नहीं आ रहा है। फिर बी ऑप्शन में अगर आप देखोगे टू प्लस फोर कितना हो गया सिक्स, सिक्स प्लस एट करोगे कितना 14, और अगर इनको मल्टीप्लाई करते हो two into four eight, eight into eight sixty four आ रहा है, इसका मतलब सेकंड ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट होना चाहिए।
अगला है, यदि ए मैट्रिक्स हमारे पास में दे रखी है, बी दे रखी है, सी दे रखी है, तो ए बी सी मैट्रिक्स निकालिए। तो देखिए यहाँ पे ए और बी को हम सबसे पहले मल्टीप्लाई कर देंगे, ए इंटू बी, और मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसका डायमेंशन क्या है हमारे पास में टू इंटू टू है, इसका मतलब मल्टीप्लाई करेंगे और नई जो मैट्रिक्स बनेगी वो भी क्या बनेगी, टू इंटू टू ही बनेगी। फिर उसके बाद सी इक्वल टू कितना है, थ्री वन है, एक ही हमारा कॉलम है, इसका मतलब हम अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर हमारे पास में ए रो, एक ही रो बनेगी, ठीक है। इसका मतलब आंसर आपका कौन सा होना चाहिए, ए ऑप्शन होना चाहिए इसका। अगला है, यदि किसी अर्थव्यवस्था का तकनीकी गुणांक मैट्रिक्स ए बराबर हमको दे रखा है तो क्या प्रणाली व्यवहार्य है। आई माइनस ए आपको निकालना था, आइडेंटिकल में क्या होगा वन वन और यहाँ पे क्या होगा जीरो जीरो, ठीक है। तो इसको अगर आप सोल्व करोगे तो आ जाएगा वन माइनस जीरो पॉइंट एट करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो पॉइंट टू, यहाँ पे इधर आ जाएगा माइनस का जीरो पॉइंट टू, फिर यहाँ पे रहेगा जीरो पॉइंट नाइन और इधर आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री, ठीक है। फिर इसको आपको सोल्व करना है तो इसका जो आंसर है वो एक से कम शायद नेगेटिव आना चाहिए, तो ऑप्शन इसमें सी होना चाहिए। इसको एक बार करके देख लीजिएगा। देखिए मेरे पास में जो पेपर है उसमें केवल ये 51 से लेकर 103 तक की क्वेश्चन है, ठीक है। बाकी का पेपर मेरे पास में नहीं है, तो अगर आप में से किसी के पास में है तो मैं कमेंट बॉक्स में ईमेल एड्रेस दे दूंगा, वहां पे आप बाकी के क्वेश्चन अगर मुझे पीडीएफ बना के सेंड कर देंगे तो फिर अगला जो पार्ट है उसको मैं, अगले जो क्वेश्चन बचे हैं उनको मैं सेकंड पार्ट में आपको बता दूंगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का सिद्धांत में प्रस्ताव वक्र का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? ऑफर कर्व जो है वो मार्शल और एजवर्थ ने यूज किए थे सबसे पहले, तो करेक्ट आंसर आपका इसमें हो जाएगा सी ऑप्शन। फिर अगला है 1951 में अंतरराष्ट्रीय व्यापार के क्लासिकी सिद्धांत का जो परीक्षण है वो किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन मैकडूगल के द्वारा किया गया था। ठीक है, उन्होंने क्या बताया था कि जो वस्तुएं, जो अंतरराष्ट्रीय व्यापार होता है, ठीक है, जो क्लासिकी सिद्धांत था उसका उन्होंने परीक्षण किया था। नेक्स्ट देखिए अंतिम प्रश्न है, अंतर उद्योग अंतरराष्ट्रीय व्यापार में एक उद्योग में किस प्रकार की वस्तुओं का व्यापार होता है? ठीक है, किस प्रकार की वस्तुओं का व्यापार होता है, समरूप वस्तुओं का या फिर विभेदीकृत का या फिर दोनों का।
तो देखिए वस्तुएं समान तो होती है लेकिन समरूप नहीं होती हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपका हो जाएगा इसमें सेकंड ऑप्शन होना चाहिए विभेदीकृत वस्तुओं का, ठीक है, समान है लेकिन समरूप नहीं, मतलब जैसे कि भारत में जो कारों का उत्पादन हो रहा है, भारत में जो कारों का उत्पादन होता है उसका व्यापार अगर हम किसी दूसरे देश माना कि जर्मनी की कारों के साथ में करें तो वस्तुएं क्या है, समान कारें हैं लेकिन समरूप नहीं है, ठीक है, उनकी क्वालिटी क्या होगी, अलग अलग होगी। तो इस प्रकार का जो व्यापार होता है वो किसमें आएगा, अंतर उद्योग अंतरराष्ट्रीय व्यापार में आएगा, ठीक है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा इसमें सेकंड। तो बाकी एक क्वेश्चन आप मुझे ईमेल कर दीजिएगा तो मैं उसको अलग से वीडियो बना के आपको वापस भेज दूंगा।